Hospital Naukri के करियर सेगमेंट की सीरीज़ के एक और वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, अपनी पढ़ाई पूरी करने के बाद कौन नहीं चाहता है कि उनके पास एक अच्छी जॉब हो, एक अच्छी लाइफ स्टाइल हो और आप जो कर रहे हैं वो आपको सेटिस्फेक्शन देने वाला हो। लेकिन अक्सर ऐसा होता नहीं है। दोस्तों, आज जब हम बात करते हैं करियर ऑप्शन चूज़ करने की, so we have very limited options. या तो हमने सुन रखा होता है या फिर हमें आके कोई बताता है और हम भी उसी लाइन में लग जाते हैं जिसमें पहले ही हम जैसे कितने स्टूडेंट लग चुके हैं, लगे हुए हैं और आगे भी लगने वाले हैं, बिना ये सोचे कि करियर ऑप्शन हमें कहाँ ले जाएगा। दोस्तों, आज इस वीडियो में हम एक ऐसे करियर ऑप्शन के बारे में बात करने वाले हैं जो कि आप एक साइंस बैकग्राउंड से 12th करने के बाद कर सकते हैं। दोस्तों, आज का हमारा करियर ऑप्शन एक less known but important career option है जिसमें सक्सेस भी आपकी सर्टेन है। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं career in CSSD technician के बारे में। तो दोस्तों, सबसे पहले इस वीडियो में हम जानेंगे कि सीएसएसडी होता क्या है, उसके बाद हम जानेंगे CSSD technician के बारे में, एक CSSD technician का क्या काम होता है और दोस्तों आप एक CSSD technician कैसे बन सकते हैं। साथ ही साथ में दोस्तों, इन कोर्सेज को करने के बाद आपके पास क्या करियर अपॉर्चुनिटीज़ रहती हैं। तो दोस्तों, ये सभी हम जानेंगे आज की इस वीडियो में। तो ऐसे में आप सभी से रिक्वेस्ट है कि बने रहे हमारे साथ इस वीडियो के अंत तक। नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Hospital Naukri पर। तो दोस्तों, सबसे पहले जानते हैं कि सीएसएसडी क्या होता है, उसके बाद हम जानेंगे CSSD technician के बारे में। तो इसको दोस्तों हम एक एग्जाम्पल के थ्रू समझते हैं। मान लीजिए किसी फेस्टिवल के चलते एक पेशेंट हॉस्पिटल से घर आता है, लेकिन दोस्तों घर आने से पहले एक पेशेंट कहीं ना कहीं हॉस्पिटल में रहा होता है, हॉस्पिटल की सर्विसेज को वहाँ पर उन्होंने लिया होता है। ऐसे में दोस्तों जो सर्विसेज पेशेंट को दी जाती हैं वो मेनली डॉक्टर, नर्स या अदर हेल्थ केयर वर्कर्स के थ्रू दी जाती हैं। लेकिन दोस्तों इन सर्विसेज के शुरू होने से पहले भी एक प्रोसेस होता है दोस्तों, जो कि होता है हॉस्पिटल में यूज़ किए जाने वाले इंस्ट्रूमेंट्स को स्टेराइल करने का, जिसको दोस्तों किया जाता है सेंट्रल स्टेराइल सर्विस डिपार्टमेंट यानी कि सीएसएसडी। तो दोस्तों सीएसएसडी को आप ऐसे याद रख सकते हैं, सेंट्रल स्टेराइल सर्विस डिपार्टमेंट। अब सीएसएसडी क्या करता है दोस्तों, तो जो भी रीयूजेबल इंस्ट्रूमेंट होते हैं, यानी कि ऐसे इंस्ट्रूमेंट जिनको आप दोबारा से यूज़ कर सकते हैं हॉस्पिटल में। अब या तो वो इंस्ट्रूमेंट हो सकते हैं, वो डिवाइसेस हो सकते हैं दोस्तों किसी भी एरिया के, फॉर एग्जांपल ऑपरेशन थिएटर के, किसी जनरल वार्ड के, क्रिटिकल केयर के, आउट पेशेंट या फिर एंडोस्कोपी के, या कुछ भी दोस्तों अदर जो प्रोसेस किए जाते हैं। तो वहाँ के जो भी इंस्ट्रूमेंट होते हैं और ऐसे मेडिकल डिवाइस होते हैं जिनको दोबारा से आपको यूज़ करना पड़ सकता है, या हॉस्पिटल में जो हेल्थ केयर वर्कर है वो दोबारा उसका यूज़ करते हैं डिफरेंट पेशेंट पर, उनको दोस्तों अच्छे से स्टेराइल करना होता है जिससे कि उन्हें दोबारा यूज़ किया जा सके और किसी भी तरीके का इन्फेक्शन ना फैले।
तो दोस्तों जो डिपार्टमेंट होता है उसका काम होता है स्टेराइल करना इस तरह की इंस्ट्रूमेंट और गैजेट को। ऐसे में आप ये कह सकते हैं कि दोस्तों CSSD में जो काम करते हैं वर्कर, वो ऐसे हेल्थ केयर वर्कर होते हैं जो कि पेशेंट से डायरेक्टली तो नहीं मिलते हैं, लेकिन दोस्तों उनका एक बहुत बड़ा रोल रहता है पेशेंट को हेल्दी रखने में, क्योंकि पेशेंट के ऊपर जो भी इंस्ट्रूमेंट या डिवाइसेस यूज़ की जाती हैं पेशेंट को बेटर करने के लिए, चाहे वो सर्जरी के दौरान हो या फिर दोस्तों किसी भी तरीके से उन्हें ट्रीटमेंट का हिस्सा बनाया गया हो, तो उन सभी को दोस्तों रीयूज़ करने के लिए लायक बनाना, उनकी क्लीनिंग करना, स्टेरिलाइजेशन करना, वो सभी पार्ट रहता है एक स्टेराइल डिपार्टमेंट का, या हम कहें CSSD डिपार्टमेंट का। तो इस तरह से दोस्तों जब CSSD में दोस्तों स्टेराइल किया जाता है इन सभी इंस्ट्रूमेंट्स को, डिवाइसेस को, तो इस तरीके से जो भी इन्फेक्शन फैलने की पॉसिबिलिटी होती है वो टूट जाती है, पॉसिबिलिटी ख़त्म हो जाती है। फंडामेंटल रोल के बारे में दोस्तों अगर हम बात करें CSSD के, तो दोस्तों इनका काम होता है रिसीव करना, क्लीन करना, डीकंटेमिनेट करना, जो भी पैकेजिंग होती है उसको पैकेज करना और दोस्तों स्टेराइल करना मेडिकल डिवाइसेस को, जिससे कि उन्हें प्रॉपरली डिस्ट्रीब्यूट किया जा सके उनके दोबारा रीयूज़ के लिए। दोस्तों स्टेराइल करने के लिए इन सभी डिवाइसेस को रीप्रोसेस किया जाता है। रीप्रोसेसिंग इक्विपमेंट जैसे कि वॉशर डिसइंफेक्टर और साथ ही साथ स्टेरिलाइजर, जिनको दोस्तों रूटीनली मेंटेन किया जाता है और वैलिडेट किया जाता है, जिससे कि क्रॉस कंटेमिनेशन को और इन्फेक्शन को फैलने से रोका जा सके। तो दोस्तों ये जो काम होते हैं, ये काम होते हैं CSSD के, यानी कि सेंट्रल स्टेराइल सर्विसेज डिपार्टमेंट, जो कि सभी हॉस्पिटल में होते हैं दोस्तों। तो अभी तक आपने समझ लिया कि दोस्तों CSSD का काम क्या होता है। अब बात करते हैं CSSD technician के बारे में कि उनका क्या काम होता है। तो दोस्तों CSSD technician को इन सभी प्रोसेसेस को करना होता है। फॉर एग्जांपल डीकंटेमिनेशन करना होता है, इन डिवाइसेस का स्टरलाइज करना होता है, पैकेजिंग करना होता है, डिस्ट्रीब्यूशन करना होता है इंस्ट्रूमेंट्स का और सप्लाईज का, यानी कि किस इंस्ट्रूमेंट को किस डिपार्टमेंट में भेजना है, किस डिवाइस को कहाँ पर रखना है या किस एरिया में इस डिवाइस को होना चाहिए, सभी काम दोस्तों CSSD technician के होते हैं। उसके अलावा दोस्तों कई इक्विपमेंट और मशीन को ऑपरेट भी उन्हें करना होता है, जैसे कि अल्ट्रासोनिक वॉशर या ड्रायर, वाटर डिस्टिलर, उसके अलावा वॉशर और डिकंटेमिनेशन यूनिट को ऑपरेट वहाँ पर करना होता है। इसके अलावा स्टीम स्टरलाइजर्स को दोस्तों वहाँ पर ऑपरेट करना होता है, जिनमें हाईवेक और ग्रेविटी भी होते हैं, ethylene oxide steriliser, instrument marker, steris, साथ ही साथ में दोस्तों मॉनिटर करना होता है एफिशिएंसी स्टरलाइजर की और लॉक की, जहाँ पर उन्हें बायोलॉजिकल टेस्टिंग को भी परफॉर्म करना होता है। साथ ही साथ में दोस्तों यहाँ पर उन्हें नॉलेज होना ज़रूरी होता है कोल्ड स्टेरिलाइजेशन की, आइडेंटिफाई करना होता है सर्जिकल इंस्ट्रूमेंट्स को उनके नाम से, और साथ ही साथ दोस्तों अप्रोप्रिएट स्टेरिलाइजेशन मेथड का भी यूज़ करना होता है उनके यूज़ के अकॉर्डिंग। साथ ही साथ में प्रिपेयर करना होता है सर्जिकल गुड्स को और इंस्ट्रूमेंट को किसी भी स्टेरिलाइजेशन के लिए, यानी कि स्टेरिलाइज करने से पहले आपको उन्हें किस तरीके से तैयार करना है।
इसके अलावा दोस्तों मेंटेन करना होता है अप्रोप्रिएट रोटेशन स्टेराइल सप्लाई का, आइडेंटिफाई करना होता है सभी स्टेरिलाइजर लोड को और मेंटेन करना होता है सभी के रिकॉर्ड को। इसके अलावा दोस्तों और भी कई सारे रोल और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होते हैं एक स्टेराइल टेक्नीशियन के जो कि उन्हें परफॉर्म करने होते हैं, जैसे कि सेफ हैंडलिंग पेशेंट केयर का या पेशेंट केयर के आइटम्स का, जहां पर किसी भी तरीके का ब्लड या फिर बॉडी फ्लूइड लगा हो तो उसको किस तरीके से कंटेमिनेट डिसकंटेमिनेट किया जाए, तो वो भी दोस्तों यहाँ पर देखना होता है। इसके अलावा रिपोर्ट करना, किसी भी तरीके की मेल फंक्शनिंग है इक्विपमेंट में, मान लीजिए कहीं से चटका हुआ है, टूटा हुआ है, प्रॉपरली काम नहीं कर रहा है, तो वो दोस्तों वहाँ पर उन्हें सेंट्रल स्टेराइल टेक्नीशियन को वहाँ पर रिपोर्ट करना होता है डिपार्टमेंट में। इसके अलावा दोस्तों पार्टिसिपेट करना होता है इन सर्विस एजुकेशन और डिपार्टमेंट मीटिंग्स में, हॉस्पिटल की पॉलिसीज और प्रोसीजर्स को फॉलो करना होता है, पेशेंट की कॉन्फिडेंशियलिटी को मेंटेन करना होता है, साथ ही साथ अदर ड्यूटीज जो भी उन्हें असाइन की जाती हैं। तो दोस्तों एक जनरल जो काम है उसके बारे में हमने बात की, क्या काम करने होते हैं एक CSSD technician को। आइए बात करते हैं कि कैसे आप एक CSSD technician बन सकते हैं। तो दोस्तों एक CSSD technician बनने के लिए आप कई सारे ऑनलाइन और ऑफलाइन कोर्सेज को कर सकते हैं सीधे आपके 12th के बाद। यहाँ पर दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा कुछ जो संस्थाएं हैं वो वो फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी के स्टूडेंट्स को प्रेफर करती हैं, वहीं कुछ संस्थाएं सिर्फ फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ और कुछ संस्थाएं किसी भी स्ट्रीम के स्टूडेंट को प्रेफर करती हैं। तो यहाँ पर अलग-अलग प्रेफरेंस हैं, अपने प्रेफरेंस के अकॉर्डिंग दोस्तों यहाँ पर चुनाव आप कर सकते हैं कि कहाँ से आप इन कोर्सेज को करना चाहते हैं। तो सबसे पहले दोस्तों जो जगह है जहाँ से आप कोर्स कर सकते हैं वो है सिंघानिया यूनिवर्सिटी। दोस्तों सिंघानिया यूनिवर्सिटी राजस्थान में है, जो कि डिप्लोमा कराती है CSSD technician का। एलिजिबिलिटी दोस्तों यहाँ पर 12th होना आपका ज़रूरी है और PCB से होना चाहिए, यानी फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी आपके पास होनी चाहिए 10+2 में। एक साल का दोस्तों ये डिप्लोमा कोर्स होता है। तो अगर हम बात की तो एक साल की जो फीस है यहाँ पर बीस हज़ार रुपये है, जिसमें हॉस्टल चार्जेस इंक्लूड नहीं किए गए हैं। तो बीस हज़ार दोस्तों एक साल का कोर्स होता है यहाँ पर और एक साल की जो चार्ज है वो बीस हज़ार रुपये है। तो सिंघानिया यूनिवर्सिटी से दोस्तों अगर राजस्थान से आप बिलोंग करते हैं, उसके आसपास के एरिया से बिलोंग करते हैं, इस कोर्स को करना चाहते हैं तो आप सिंघानिया यूनिवर्सिटी से कर सकते हैं। दूसरा जो दोस्तों जगह है वो है CIMS hospital Gujarat. तो दोस्तों ये भी एक टेक्नीशियन का कोर्स कराते हैं, जिसकी अगर हम ड्यूरेशन की बात करें तो 9 मंथ्स का दोस्तों ये सर्टिफिकेशन प्रोग्राम होता है, जहां पर दोस्तों 5 सीटें रखी गई हैं, यानी कि दोस्तों सिर्फ 5 ही कैंडिडेट यहां पर अप्लाई कर सकते हैं। क्या करते हैं दोस्तों इस कोर्स के दौरान, तो 6 महीने दोस्तों आपका लर्निंग होता है और 3 महीने आपको इंटर्नशिप करने को मिलता है CIMS hospital Gujarat में। तो अपने ही हॉस्पिटल में दोस्तों ये आपको सिखाते हैं, आपको यानी कि प्रैक्टिकल नॉलेज आपको मिलता है। एलिजिबिलिटी क्या है, तो दोस्तों साइंस और कॉमर्स के बैकग्राउंड के जो स्टूडेंट हैं दोनों ही यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं, यानी कि चाहे आप मैथ से हों, बायोलॉजी से हों या कॉमर्स से हों, आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं इन पांचों सीटों के लिए। कोर्स फीस की बात करें तो बीस हज़ार रुपये यहाँ पर भी दोस्तों कोर्स फीस है। ट्रेनिंग आपका पूरा CIMS hospital में ही होता है।
अगली जो दोस्तों जगह है वो है राजगिरी हॉस्पिटल केरला। केरला में दोस्तों थोड़ा दूर है, लेकिन अगर आप यहाँ पर मैनेज कर सकते हैं तो यहाँ से भी दोस्तों आप इस कोर्स को कर सकते हैं। ये एक सर्टिफिकेट कोर्स कराते हैं CSSD technician का। इसका जो दोस्तों ड्यूरेशन है CSSD technician के कोर्स का दोस्तों वो दो साल का है। तो दो साल का दोस्तों ये कोर्स कराते हैं, जहाँ पर पाँच सीटें यहाँ पर भी रखी गई हैं। रिक्वायरमेंट दोस्तों अगर हम बात करें कौन कौन अप्लाई कर सकता है तो 50 परसेंट से ज़्यादा मार्क्स आपके होने चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी में मिलाकर, यानी कि तीनों के एग्रीगेट जो है दोस्तों वो 50 परसेंट से ज़्यादा होने चाहिए। एज दोस्तों आपकी 17 साल से ज़्यादा होनी चाहिए, तो 17 साल से ज़्यादा एज आपकी है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। वहीं फीस की बात करें तो तीस हज़ार रुपये दोस्तों पर ईयर का यहाँ पर फीस है और दो साल का दोस्तों ये कोर्स है। तो दोस्तों ये आप कर सकते हैं राजगिरी हॉस्पिटल केरला से भी। इसके अलावा दोस्तों मान लीजिए अगर आप ऑफलाइन अफोर्ड नहीं कर सकते हैं, क्योंकि आपके लिए मान लीजिए संस्थाएं दूर दूर हैं, आप नहीं जा सकते हैं, तो आप ऑनलाइन प्रोग्राम भी कर सकते हैं। ऑनलाइन प्रोग्राम आप कर सकते हैं एस्ट्रॉन इंटरनेशनल से। दोस्तों ये एक वेबसाइट है जो कि कई सारे हेल्थ केयर से जुड़े कोर्सेज को कराती है। इसमें एलिजिबिलिटी की दोस्तों अगर हम बात करें तो कोई भी 12th का स्टूडेंट, यानी कि जिन्होंने अपना टेन प्लस टू कंप्लीट कर लिया है, किसी भी स्ट्रीम से हो, चाहे वो आर्ट्स से हो, मैथ से हो, यानी कि साइंस से हो, या फिर दोस्तों वो कॉमर्स से हो, वो यहाँ पर एलिजिबल होते हैं इस कोर्स को ज्वाइन करने के लिए। यहाँ पर क्या सिखाया जाता है तो दोस्तों एक साल का ये डिप्लोमा कोर्स होता है जिसमें नाइन मंथ्स आपका थ्योरेटिकल पार्ट रहता है, वहीं तीन महीने की आपको ट्रेनिंग भी दी जाती है हॉस्पिटल में। तो वन ईयर का दोस्तों ये डिप्लोमा प्रोग्राम कराते हैं एस्ट्रॉन इंटरनेशनल, जिसको आप ज्वाइन कर सकते हैं। इस कोर्स में दोस्तों क्या क्या आपको सिखाया जाता है तो ह्यूमन एनाटॉमी और फिजियोलॉजी के बारे में आपको सिखाया जाता है, सेंट्रल स्टेराइल सप्लाई technician kya hota hai उसके बारे में आपको पता चलता है, लेआउट क्या होता है सेंट्रल स्टेराइल सप्लाई टेक्नीशियन का, डीकंटेमिनेशन कैसे किया जाता है इक्विपमेंट का, बेसिक माइक्रोबायोलॉजी क्या होता है, क्लीनिंग मेथड क्या होते हैं, सेंट्रल स्टेरिलाइजेशन डिपार्टमेंट में डिसइंफेक्शन कैसे किया जाता है, स्टेरिलाइजेशन कैसे किया जाता है, पैकेजिंग कैसे की जाती है प्रोडक्ट की स्टेरिलाइजेशन के लिए, क्वालिटी एश्योरेंस क्या होता है स्टेरिलाइज इक्विपमेंट का, साथ ही साथ में रीयूज कैसे किया जाता है डिस्पोजेबल मेडिकल डिवाइसेस को। साथ में आप सीखते हैं बायोमेडिकल वेस्ट के बारे में। तो दोस्तों ये सभी चीज़ें आप इस कोर्स के दौरान सीखते हैं एस्ट्रॉन इंटरनेशनल में। लास्ट में दोस्तों हम आपको बताते हैं बैचलर प्रोग्राम के बारे में, यानी कि मान लीजिए आप डिप्लोमा ना करके बैचलर डिग्री करना चाहते हैं तो दोस्तों Om Sterling global university Hisar Haryana में दोस्तों ये यूनिवर्सिटी है, हिसार चंडीगढ़ रोड के ऊपर। तो अगर आप बैचलर डिग्री लेना चाहते हैं तो दोस्तों BSc in central sterilization supply department में आप कर सकते हैं। तीन साल का दोस्तों ये कोर्स होता है, क्योंकि बैचलर डिग्री प्रोग्राम है, वहीं ये सिर्फ फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी वाले स्टूडेंट कर सकते हैं। तो ज़्यादा इन्फॉर्मेशन के लिए दोस्तों आप ओम स्टर्लिंग ग्लोबल यूनिवर्सिटी के वेबसाइट पर जा सकते हैं, या फिर दोस्तों आप डायरेक्टली विजिट कर सकते हैं इस यूनिवर्सिटी को। हिसार में दोस्तों यूनिवर्सिटी है, हरियाणा चंडीगढ़ रोड पर। तो बैचलर डिग्री दोस्तों यहाँ से आप ले सकते हैं सेंट्रल स्टरलाइजेशन में।
अब दोस्तों बात करते हैं कि कितनी सैलरी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं शुरू में। तो दोस्तों 15,000 से 20,000 के बीच में दोस्तों आप अपनी शुरुआती सैलरी एक्सपेक्ट कर सकते हैं किसी भी हॉस्पिटल में, नर्सिंग होम में, मेडिकल कॉलेज में या फिर रिसर्च सेंटर में। इन सभी जगह पर दोस्तों आपके लिए जॉब्स अवेलेबल रहती हैं। इसके अलावा गवर्नमेंट जॉब्स भी एम्स की ओर से या फिर जिपमर की ओर से दोस्तों आती रहती हैं CSSD technician के लिए। तो गवर्नमेंट जॉब्स के लिए भी दोस्तों आप अप्लाई कर सकते हैं इन कोर्सेज को करने के बाद। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने बात की कैसे आप बन सकते हैं एक CSSD technician और क्या दोस्तों यहाँ पर स्कोप आपके लिए रहता है 10+2 के बाद। आशा करते हैं कि दोस्तों आपको ये वीडियो हेल्पफुल और इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। ऐसी और भी वीडियोस को देखने के लिए दोस्तों हमारे चैनल Hospital Naukri को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें और सपोर्ट करें हमारे चैनल को। वीडियो में दोस्तों अंत तक आप जुड़े रहे उसके लिए आप सभी का धन्यवाद।